चलो बच्चों, आज हम करने वाले हैं वन से थर्टी तक के atomic mass number की ट्रिक, ठीक है। तो कैसे हम उसको याद कर सकते हैं, आ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है इस पर, और ये आपके नाइन्थ और टेंथ दोनों में काम आने वाले हैं। तो चलो देख लेते हैं एक बार, है ना। हमने देखो atomic number हमने ट्रिक से याद कर लिया है, ठीक है। अब हम एटॉमिक मास ट्रिक से याद करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ट्रिक क्या है वो लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है ना। तो ये बहुत बहुत इजी है, बस थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। यहाँ पे अगर इवन नंबर है, इवन नंबर है, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पे मैं सिर्फ वन से ट्वेंटी तक की बात कर रहा हूँ, तो वन से ट्वेंटी तक क्या होगा, जो इवन नंबर है तो इवन नंबर में क्या हो जाएगा, two into atomic, two into atomic number, ठीक है। तो जो इवन नंबर होगा उसमें क्या ट्रिक लगने वाली है, टू इंटू atomic number, ठीक है। और अगर ऑड नंबर है, वन से ट्वेंटी तक की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, अगर ऑड नंबर है तो यहाँ पे क्या लगने वाला है, two into atomic number plus one, right, atomic number plus one, अगर क्या है, ऑड नंबर है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वन से ट्वेंटी तक की बात कर रहा हूँ मैं, कितने, वन से ट्वेंटी तक atomic number की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे बस चार एक्सेप्शन है, एक्सेप्शनल केस है, वो हम देख लेते हैं, बाकी फिर सब में यही ट्रिक लगने वाली। तो चार एक्सेप्शनल केस है, वो क्या क्या है मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। चार एक्सेप्शनल केस है, फोर केस है यहाँ पे। तो पहले देखते हैं बेरिलियम, ठीक है, नाइट्रोजन, ठीक है भाई, एक है बेरिलियम, नाइट्रोजन, क्लोरीन, ऑब्वियसली बात है क्लोरीन को तो आप याद ही कर लो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है ना, ये तो याद ही कर लो आप। और दूसरा है आर्गन, ये एक्सेप्शनल केसेस हैं, बाकी सब में कौन सी ट्रिक लगने वाली है, यही वाली इवन नंबर वाली। तो एक एक करके देखते हैं, फिर इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलिए तो बच्चों आप देखते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो हमने चार एक्सेप्शनल केस देख लिए थे, वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। उसी में सिर्फ ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं होगी, बाकी सब में होगी, ठीक है। तो इवन नंबर देखिए, हाइड्रोजन तो पहले से ही इतना महाभारत है, तो H तो ऑब्वियस ही बात है, जो भी है वो वन ही होगा, हाइड्रोजन हमारा वन ही होता है, ठीक है ना। सेकंड में आते हैं, सेकंड है हमारा हीलियम, ठीक है। तो हीलियम क्या है देखो, two which is even number, तो क्या हो जाएगा, two into atomic number two, तो कितना हो जाएगा हीलियम का, चार। क्लियर है।
ठीक है ना। फिर आगे बढ़ते हैं, देखो लिथियम, लिथियम, लिथियम क्या है, ऑड नंबर है, तो two into three plus one, तो कितना हो जाएगा, थ्री टू या six plus one seven, clear है। बेरिलियम, ठीक है ना, मैंने आपको बताया ये हमारा एक्सेप्शनल केस है, तो मैं इसको लाल रंग से बना देता हूँ। तो बेरिलियम के लिए भी हम वही करेंगे, फोर है यहाँ पे देखो, तो फोर है तो इवन नंबर है, इस पे ये नहीं लगेगा, इवन है ना, तो टू इंटू टू तो कितना होना था ये, तो फोर होना था ना, two into two four, sorry two into four, two into four कितना होना था, एट होना था ना, पर यहाँ पे ये एट ना होके कितना होता है, नाइन होता है, ये एक्सेप्शनल केस है बस, ठीक है। बेरिलियम हमारा नाइन है, ठीक है। फिर आते हैं हम बोरोन में, ठीक है, बोरोन में आते हैं तो बोरोन कितना हो जाने वाला है, सिंपल है पाँच, तो ये क्या हो जाएगा, टू इंटू पाँच प्लस एक, इवन नंबर, इवन ऑड है ना, तो कितना हो जाएगा ये सीधे सीधे हमारा ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। कार्बन है मेरा, कार्बन क्या है मेरा, इवन नंबर है, तो इवन नंबर है two into six which is twelve, simple है। फिर हमारा नाइट्रोजन, फिर नाइट्रोजन हमारा क्या था, एक्सेप्शनल केस था, मैंने बताया था आपको, नाइट्रोजन हमारा एक्सेप्शनल केस है। तो यहाँ पे देखो कितना होना था, वैसे तो ये क्या है हमारा, हमारा क्या है ये, ये हमारा ऑड नंबर है, पर इस पर ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं होगी। इसका कितना होता है, इसमें नाइट्रोजन है तो टू इंटू सीधे सीधे मैं सेवन करूँगा फोर्टीन, इस पर ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं होती, इसलिए मैंने देखो इसको लाल पेन से बनाया। नाइट्रोजन एक्सेप्शनल केस है तो फोर्टीन होगा नाइट्रोजन। तो बच्चों अब देखते हैं हम यहाँ पे देखो ऑक्सीजन का केस है, ऑक्सीजन है ऑब्वियस सी बात है, क्या है हमारा इवन नंबर है, तो two into eight which is sixteen, ठीक है ना, सिक्सटीन हो गया। फिर यहाँ पे हमारा फिर फ्लोरीन, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, two into nine plus one, ठीक है ना, तो कितना हो जाने वाला है, और एक नाइनटीन, ठीक है ना। फिर यहाँ पे नियॉन सिंपल है, तो ये हो जाएगा हमारा कितना ट्वेंटी, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर आ गया हम एन ए पे, एन ए हमारा क्या है, एक ऑड नंबर है, तो कितना हो जाएगा eleven into two plus one which is twenty three, great, कोई दिक्कत नहीं। फिर मैग्नीज में भी ऐसी होगा, हम आगे बढ़ते रहेंगे, तो ये हो जाएगा मेरा कितना ट्वेंटी फोर, ठीक है, ठीक है। फिर एल्यूमिनियम में भी हमारा यही होगा, कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। फिर आते हैं हमारा सिलिकॉन में, सिलिकॉन हो जाएगा मेरा ट्वेंटी एट, ठीक है। फॉस्फोरस हो जाएगा मेरा कितना थर्टी वन, ठीक है। सल्फर हो जाएगा मेरा थर्टी टू। फिर आता है हमारा क्लोरीन। अब क्लोरीन तो बहुत महाभारत है भाई, तो क्लोरीन को तो मैंने आपको सीधे ही बता दिया था, एक्सेप्शनल केस है, इसको आप याद ही कर लो तो बढ़िया है, एक्सेप्शनल केस है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है ना। और हमारा आर्गन को भी याद कर लो तो बेनिफिट है, ये सीधे सीधे मेरा फोर्टी होता है, आर्गन होता है मेरा फोर्टी, ठीक है। तो thirty five and forty, thirty five point five and forty. फिर, फिर वही वाला केस ऑड इवन का केस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑड इवन का केस हो जाएगा, तो सिंपल है, ये कितना हो जाने वाला है, मैं इसको ब्लैक पेन से कर लेता हूँ, ठीक है ना। तो जो एक्सेप्शनल नहीं है उसको मैं ब्लैक पेन से कर रहा हूँ, तो ये हो जाएगा मेरा थर्टी नाइन और इस केस में सी ए हो जाएगा मेरा फोर्टी। अब दोनों ही फोर्टी होते हैं तो घबराओ मत, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही फोर्टी हैं, ठीक है ना। यहाँ तक तो अभी हमने ये देखा कि कैसे हम वन से लेकर ट्वेंटी तक का atomic mass number निकाल सकते हैं, ठीक है ना। ये तक यहाँ तक क्लियर हो गया, आप लिख लीजिए, ये एक्सेप्शन है इसका, ये भी लिख लीजिए। अब आते हैं हम ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी वन से लेके थर्टी तक कैसे हम atomic mass number याद कर सकते हैं। देखो इसकी भी एक ट्रिक है, बहुत एक इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। जितने हमारे atomic number है, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, atomic number से टू का मल्टीप्लाई करना है, प्लस यहाँ पे एक फ़ोन नंबर या मोबाइल नंबर है, है ना, phone number, phone number, phone number आपको याद करना पड़ेगा। अब ये फ़ोन नंबर क्या है सर, वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ठीक है ना। ट्रिक क्या है यहाँ पे, ट्रिक क्या है, atomic number के साथ दो का मल्टीप्लिकेशन, और यहाँ पे एक फ़ोन नंबर है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छे से याद करना है, ठीक है, लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। Three four five four five four five three six five, क्या बात है। थ्री फोर फाइव, फिर फोर फाइव, फिर फोर फाइव, फिर थ्री सिक्स फाइव, क्या बात है। बस ये याद रखना है आपको, three four five four five four five three six five, बस ये याद रखना है। अब देखो ट्रिक कैसी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे एक एक्सेप्शन है और वो है हमारा आ, कोबाल्ट क्यों कर दिया, कॉपर, कॉपर हमारा एक एक्सेप्शन तो हर जगह ही होते हैं भाई, एक हमारा कॉपर एक्सेप्शन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो मैं इसका ट्रिक लिख लेता हूँ, atomic number into two plus mobile number क्या है पहले तीन, फिर यहाँ पे atomic, atomic number into two plus mobile number क्या है फोर, फिर यहाँ पे atomic number into two plus क्या है यहाँ पे थ्री फोर फाइव, फिर atomic number into two plus four, फिर atomic number into two plus five, फिर atomic number into two plus four, four, फिर atomic number into two plus five, फिर atomic number into two plus plus three. अब यहाँ पे, यहाँ पे ये एक्सेप्शन है, ठीक है, मैं इसको रेड पेन से कर रहा हूँ। यहाँ पे आप सीधे सीधे क्या होगा, यहाँ पे तो आप सीधे सीधे इसको याद कर लो, जेड एन का फिर वही वाला केस हो जाएगा। जेड एन पे पहले अभी बता देता हूँ, atomic number into two plus five. यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे जो सी यू होगा मेरा, यहाँ पे जो मेरा सी यू होगा, सीधे सीधे लिख लो, जो मेरा सी यू होने वाला है वो सीधे सीधे लिख लो सिक्सटी थ्री पॉइंट, यहाँ पे मैं इसको मिटा के रेड पेन से करता हूँ, ठीक है ना, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है ना, सीधे सीधे यहाँ पे ये करना है आपको। क्लियर है, कोई दिक्कत है? सी यू एक्सेप्शन है यहाँ पर, कॉपर एक्सेप्शन है, ठीक है ना।
सी यू, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा सीधे सीधे sixty three point five, C U sixty three four six, C U, C U sixty three point five and, and, and chlorine six, and chlorine is thirty five point five. Clear है? तो बच्चों अब हम इसका बता देते हैं फटाफट फटाफट, मैंने आपको ट्रिक तो बता ही दी है। तो एस का क्या होता है, कैंडियम का होगा मेरा फोर्टी फाइव, ठीक है, ये हो जाएगा मेरा फोर्टी एट, फिर ये हो जाएगा मेरा फिफ्टी वन, ठीक है, फिर हो जाएगा मेरा फिफ्टी टू, मैग्नीज हो जाएगा मेरा फिफ्टी फाइव, ठीक है, फिर फ्लोरीन हो जाएगा मेरा, हम्म, फेरियम हो जाएगा मेरा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फिर फिफ्टी नाइन, निकल हो जाएगा फिफ्टी नाइन एंड जिंक हो जाएगा मेरा sixty five and copper, copper तो हमेशा से ही परेशानी करता है, तो सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव। क्लियर है। तो यहाँ तक हमने अभी तक ये पूरी ट्रिक देखी बच्चों, आई होप आपको यहाँ पे मज़ा आया होगा, और ये ट्रिक अगर आपको अच्छी लगी तो शेयर कर लीजिए please. Thank you so much.